नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार कॉमिक्स, NIKHATOO PAHLWAN। NIKHATOO PAHLWAN, लेखक BIMAL CHATTERJEE, चित्रांकन कदम स्टूडियो। एक गांव में रहता था अपनी माँ का इकलौता बेटा तोताराम। हो चुका था वह जवान, लेकिन आलसी होने व कामकाज न करने के कारण गांववासी उसे पुकारते थे NIKHATOO PAHLWAN। पहलवान इसलिए क्योंकि खटिया में पड़े पड़े वह आते जाते लोगों से अपनी ताकत की लंबी लंबी गप्पे हाँका करता था। माँ बेचारी दुखी थी, लेकिन क्या करती, इकलौता होने के कारण उसकी सारी बेतुकी हरकतें बर्दाश्त करती रहती थी। अरे देखना लल्लू भैया, एक दिन मैं परले गांव के पहलवान को धोबी पछाड़ मारकर जमीन सुखा दूंगा। अबे चुप, अगर कहीं धोती पहलवान ने तेरी गर्दन पकड़ ली तो वह गन्ने की तरह लंबी हो जाएगी, समझा? हे भगवान, मेरे बेटे को सद्बुद्धि दे। एक दिन झोपड़ी का मालिक लाला दुलत्ती चंद उसे आराम से लंबी ताने सोता देख आग बबूला हो पिल पड़ा उस पर। निकम्मे हरामखोर, छह महीने का किराया सिर पर चढ़ा है, फिर भी आराम से सोया है। हाय मर गया, अरे अम्मा बचा ले इस यमदूत से। चीख पुकार सुनकर माँ दौड़ी दौड़ी आई। मेरे बेटे पर रहम कीजिए लाला जी, दो तीन दिन में आपके किराए की पाई पाई चुका दूंगी मैं। अरे अभागन, मैं तो तुम पर रहम कर दूंगा, लेकिन मुझ पर और मेरे बाल बच्चों पर कौन रहम करेगा? तुम लोगों से किराया मांगते मांगते मेरी तो भिखमंगों जैसी दुर्दशा हो गई। इससे कहती क्यों नहीं कि यह कोई काम करे? आखिर मैं करूं तो करूं क्या लाला जी, इस गांव में तो मुझे कोई काम मिलता ही नहीं। यहाँ तक कि गांव के बड़े बड़े नामी पहलवान भी मुझसे जोर आजमाने से कतराते हैं, वरना मेरे पास पैसा ही पैसा होता और मैं छह माह का किराया तो क्या, एक साल का किराया आपको अग्रिम दे देता। अरे मरदूद, गांव के पहलवान तेरी ताकत से नहीं बल्कि इस बात से डरते हैं कि कहीं तो उनकी फूंक से हवा में ही ना उड़ जाए और तेरा राम नाम सत्य न हो जाए। राम नाम सत्य है, निखट्टू की गत है, हाय मेरा लाल। ख्यालों में उभरे इस दृश्य को देख चीख उठे NIKHATOO PAHLWAN। नहीं नहीं, यह सब झूठ है, आपने मेरी गैरत को ललकारा है, अतः अब आपको ही मुझे कोई ऐसा काम देना होगा जिसे गांव का कोई आदमी न कर सके। यदि ऐसी बात है तो शहर चला जा, वहां एक हाथी वाला पहलवान आया हुआ है, उसने ढिंढोरा पिटवाया है कि जो कोई उसके हाथी धरती धकेल के अगले दोनों पैर एक साथ ऊपर उठवा देगा, उसे वह पाँच रुपए के बदले पाँच सौ इनाम में देगा। वाह, अब देखना लाला जी मेरी ताकत का कमाल, अभी शहर की ओर रवाना हो जाता हूँ मैं। उसी समय NIKHATOO PAHLWAN ने खाने की पोटली बंधवाई और माँ की अंटी से पाँच पाँच के दो नोट झटक शहर की ओर चल पड़े। हे भगवान, मेरे लाल की रक्षा करना।
शहर में ककड़ी पहलवान के हाथी धरती धकेल ने वास्तव में देश विदेश के नामी गिरामी पहलवानों से लेकर हर प्रकार के करामाती लोगों की बोलती बंद कर रखी थी। अबे चूहे, उठा अपने अगले दोनों पैर, वरना एक ही घूसे में तेरी खोपड़ी से भेजा बाहर निकाल दूंगा। मूर्ख, पहले मेरे एक पैर उठाने का नतीजा तो देख। हाय, फिर मुझे दूसरा पैर उठाने के लिए तो तेरे बाल बच्चे भी नहीं कहेंगे। और अब तेरी बारी है मोटू पहलवान। ई हाय, मर गया। हे हे हे, पैर उठवाने का बड़ा शौक था ना तुझे, ले मर पैर के नीचे। हाय बचाओ। जल्दी ही आज भी कोई हमारे धरती धकेल के पैर नहीं उठा सका। हे हे हे, पूरे दो हजार का फायदा हुआ है और न ही कभी कोई उठवा सकेगा। लेकिन अगले दिन उनके सौभाग्य अथवा दुर्भाग्य से वहां आ पहुंचे NIKHATOO PAHLWAN. उस्ताद, वो देखो, एक नया मुर्गा अंडा देने आया है। अरे मूर्ख, वह मुर्गा नहीं, कोई तमाशा ही मालूम होता है। इधर NIKHATOO PAHLWAN ने ककड़ी पहलवान के हाथी धरती धकेल का एक चक्कर लगाया और जा पहुंचे उसके मालिक ककड़ी पहलवान के सामने। यह लो शर्त की फीस के पाँच रुपए और लिख लो मेरा नाम रजिस्टर में। ठीक है ठीक है। अबे ओ नसेड़ू, लिख ले छोकरे का नाम। अभी लो उस्ताद। क्यों भाई, अपनी अम्मा से आखिरी बार अच्छी तरह मिल तो आए हो ना? बिल्कुल बिल्कुल, तुम नाम लिखो। अरे वो देखो, एक सीकड़ी सा आदमी धरती धकेल के पैर उठवाने आया है। हा हा हा। अरे वह कागजी पहलवान तो धरती धकेल की एक फूंक से ही हवा में उड़ जाएगा। जबकि इधर देखो बड़े भाई, तोता पहलवान पहले सबके आगे हाथ जोड़कर ही विनती करता है, लेकिन यदि सामने वाला फिर भी उसकी बात नहीं मानता तो अरे धरती धकेल की तेज फुंकार ने NIKHATOO PAHLWAN दूर जा गिरे थे। हाय मर गया। हा हा हा। बेचारा चला था धरती धकेल के पैर उठवाने, लगता नहीं कि अब पुनः उठ पाएगा वह। बेचारा उसकी एक ही फूंक में तिनके की तरह उड़ गया। हाय मेरी माँ, उसने तो मुझे एक ही फूंक में उड़ा दिया, कैसे करूं उसकी दोनों टांगे ऊपर। तभी उन्हें ध्यान आया मार्ग में मिले साधु का। बेटा, तुमने रात भर मेरी सेवा की, उसके बदले में तुम्हें देने के लिए मेरे पास एक नसवार की डिबिया के सिवाय और कुछ नहीं है, इसे ही रख लो। यदि खुद को स्वस्थ करना हो तो चुटकी भर सूंघ लेना, और यदि दुश्मन के छक्के छुड़ाने हो तो हथेली पर नसवार रखकर करारी फूंक मार देना, बस विजय तुम्हारे कदम चूमेगी। वाह, आपकी इतनी कृपा ही बहुत है महाराज। अगले ही पल, तेरी फूंक से तो मेरा कुछ नहीं बिगड़ा पहलवान, अब देख मेरी फूंक का कमाल। फूं। अगले ही पल, आ छी छी, और ना चाहते हुए भी हाथी धरती धकेल के अगले दोनों पैर हवा में उठ गए। छी।
यह देख दर्शकों में खुशी की लहर दौड़ गई। अरे वो देखो, उस मरियल ने तो सचमुच धरती धकेल के दोनों पैर उठवा दिए। हाँ भाई, कमाल कर दिया उस सीकड़ी पहलवान ने। जरूर कोई पहुंचा हुआ खिलाड़ी है। यह लो पूरे पाँच सौ और मौज उड़ाओ। हे हे, इतनी सी रकम ले जाकर क्या करूंगा, कल फिर आकर इसकी दोनों टांगे ऊपर करवाऊंगा और दोबारा पाँच सौ जीतूंगा। कई दिनों तक NIKHATOO PAHLWAN नसवार की सहायता से हाथी के दोनों टांगे ऊपर करवाकर ककड़ी पहलवान से पाँच पाँच सौ वसूलते रहे। हम्म, आछी। लेकिन जल्दी ही ककड़ी पहलवान चेत गया। सुन धरती धकेल, अब जब भी वह मरियल तेरे सामने आए तो बिल्कुल सांस मत लेना और मौका पाते ही उसकी ऐसी दुर्गति बनाना कि वह जिंदगी भर इधर का रुख न करे। समझ गया ना? हम्म, समझ गया। अगले दिन, क्यों पहलवान चुपचाप पैर उठाते हो या मारू फूंक? धरती धकेल सांस रोके शांत खड़ा रहा। हम्म, तो फूंक मारनी ही पड़ेगी। लेकिन सांस रोके रहने के कारण धरती धकेल पर नसवार का कोई प्रभाव नहीं पड़ा था। यह देख बौखला उठे NIKHATOO PAHLWAN. आए, इस पर तो इस बार कोई असर ही नहीं हुआ। तभी सड़ाक, आई ही, एक ही बार में कचूमर निकाल दिया मेरा। अब कैसे करूं मैं इसकी टांगे ऊपर? तभी ध्यान आया उन्हें मार्ग में मिले कुछ उदंड लड़कों का। निखट्टू भैया, शहर जा रहे हो कमाई करने, जरा हमारी भी शाबाशी लेते जाओ। ठीक है छोटे भाइयों, तुम भी दे लो मुझे शाबाशी। चलो दोस्तों, एक एक करके सभी शाबाशी देते हैं। फिर शुरू हुआ शाबाशी देने का सिलसिला। लेकिन अगले ही पल NIKHATOO PAHLWAN डिस्को कर उठे। हाय, यह क्या कर दिया तुमने, बहुत जोर से खुजली हो रही है मुझे। पहलवान भैया, हमने तुम्हें काट खाऊ बूटी लगाई है, अब अगर इस खुजली से बचना चाहते हो तो मिठाई खाने के लिए हमें पाँच रुपए देने पड़ेंगे। हा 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 हा। यह लो पाँच रुपए और मुझे इस जान मार खुजली से निजात दिलाओ। जाओ तालाब के ठंडे पानी में डुबकी लगा लो, आराम मिल जाएगा। छपाक, हा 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 हा। कुछ देर बाद, छोटे भाइयों, थोड़ी सी काट खाऊ बूटी मुझे भी दे दो, हो सकता है मार्ग में कहीं काम आ जाए। यह लो, लेकिन इसे पानी में हाथ भिगोने के बाद ही हाथ में लगाना, वरना फिर डिस्को करने लगोगे। आहा, समझ गया, बिल्कुल समझ गया। इस वाक्य का ध्यान आते ही NIKHATOO PAHLWAN इस तरह उछलकर खड़े हुए मानो बिजली का करंट लगा हो। अरे उस्ताद, यह इसे अचानक क्या हुआ? यह तो धरती धकेल के पीने के पानी की ओर जा रहा है।
जाने दो, पानी को हाथ लगाते ही धरती धकेल इसे पैरों तले कुचलकर रख देगा। अपने पीने के पानी में उन्हें हाथ डालता देख धरती धकेल क्रोध से पागल हो उठा। इसकी इतनी हिम्मत, अब चखाऊंगा मैं इस हाथी के बच्चे को मजा। इधर धरती धकेल चिंघाड़ता हुआ NIKHATOO PAHLWAN की ओर बढ़ा। उधर उन्होंने काट खाऊ बूटी अपने गीले हाथों पर रगड़ ली। ठहर बेटा, मैं अभी तेरा चिंघाड़ना बंद किए देता हूँ। पलक झपकते ही धरती धकेल के कूल्हों पर लेप लगा दिया उन्होंने। हैं, क्या कर रहा है यह मूर्ख? फिर इससे पहले कि किसी की समझ में कुछ आता, अरे यह धरती धकेल डिस्को डांस कैसे कर रहा है? उस्ताद, यह हमारा धरती धकेल मारे खुशी के नाचने क्यों लगा? हाय हाय, बड़े जोरों की खुजली हो रही है, यदि खुजली न मिटी तो मैं मर जाऊंगा। अबे खुशी के मारे नहीं, बेचैनी के कारण उछल रहा है यह। और खुजली मिटाने के लिए जैसे ही उसने पिछला हिस्सा जमीन पर टेका, अगले पैर स्वयं ही ऊपर उठ गए। अरे सत्यानाश हो इस मनहूस का, उसने फिर हमारे धरती धकेल के पैर ऊपर उठवा दिए। हाय मजबूरी है मालिक। और इस तरह NIKHATOO PAHLWAN ने इनाम के पाँच सौ रुपये फिर जीत लिए। कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता रहा। फिर उस्ताद, अगर वह हमें ऐसे ही लूटता रहा तो हम जल्द ही बर्बाद और कंगाल हो जाएंगे। कुछ करो उस्ताद, वरना हाथ में कटोरा लेकर भीख मांगनी पड़ेगी। चिंता मत करो, कल मैं इनाम बढ़ाकर एक नई शर्त रखूंगा जिसे वो तो क्या उसका बाप भी पूरा नहीं कर पाएगा। अगले दिन, दोस्तों आज आपके सामने एक नई शर्त है। जो कोई भी हमारे धरती धकेल के अगले पैरों के साथ-साथ उसके सिर को भी दाएं बाएं करवा देगा, उसे पाँच सौ की बजाय एक हजार रुपये इनाम में मिलेंगे और फीस वही पाँच रुपये होगी। भाग्य आजमाने वाले बहादुर पैसे जमा कराएं। ककड़ी पहलवान, यह लो पाँच रुपये और मेरा नाम रजिस्टर में नोट कर लो। ले नसेड़ू, बोनी कर जल्दी से। नोट थमाने के पश्चात NIKHATOO PAHLWAN जा पहुंचे धरती धकेल के सामने। क्या पहलवान, करूं खुजली या फिर? बेचारा धरती धकेल तो पहले से ही NIKHATOO PAHLWAN को देखकर घबराया हुआ था, अतः उनका इतना कहना था कि वह दोनों पांव हवा में उठाकर तेजी से सिर हिलाता हुआ चीख उठा, नहीं। यह देख ककड़ी पहलवान और उसका सेवक तुरंत NIKHATOO PAHLWAN के चरणों में गिर पड़े। हम पर दया करो, हमसे चाहो जितना धन ले लो, लेकिन हमें बर्बाद मत करो, वरना हाथी के साथ-साथ हम भी मर जाएंगे। ठीक है, तो निकालो बीस हजार रुपए। ककड़ी पहलवान ने उसी समय खेमे के भीतर ले जाकर NIKHATOO PAHLWAN को बीस हजार रुपए गिनवा दिए। ठीक है, तोताराम तुम्हें वचन देता है कि अपनी ताकत का कमाल वह तुम्हें फिर कभी नहीं दिखाएगा।
जंगल की आग की तरह ग्रामवासियों को NIKHATOO PAHLWAN के इस करतब की खबर पहले ही मिल चुकी थी। अतः ढेर सारा धन लेकर जब वह अपने गांव पहुंचे तो सारे ग्रामवासी उनकी जय जयकार कर उठे। तोताराम जिंदाबाद, NIKHATOO PAHLWAN अमर रहें। लो माँ, संभालो अपने बेटे की पहली कमाई। आहा, तू कितना महान है मेरे बेटे। गांव वालों के साथ साथ लाला दुलत्ती चंद की बोलती भी न केवल बंद हो गई, बल्कि उसने अपनी लड़की का विवाह भी NIKHATOO PAHLWAN के साथ कर दिया। और तब से NIKHATOO PAHLWAN गप्पे हाँकने में समय न गवाकर मेहनत करके व्यापार में काफी धन कमाने लगे और अपनी माँ व पत्नी के साथ फक्र से रह रहे हैं। तो यह थी manoj comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। यह है इस कॉमिक्स की दूसरी कहानी, शानदार चोर। बहुत समय पहले विदूषा नगरी में विदूषक नामक एक मशहूर चोर रहता था। चोरी की हर कला में निपुण विदूषक की एक विशेषता यह थी कि वह पशु पक्षियों की बोली समझता था। अपनी अद्भुत कला व चतुराई के बल पर विदूषक नगर नगर घूमकर बड़े बड़े अमीरों व जमींदारों का धन चुराकर गरीबों की मदद करता था। उन्हीं दिनों विदूषा से सैकड़ों कोस दूर चकोर नगर नामक एक देश था, जहां के सम्राट रूप सिंह की प्रशासन कुशलता और वीरता के चर्चे दूर दूर तक फैले थे। उनके राज्य में कोई चोरी करने की हिम्मत नहीं कर सकता था। एक दिन जब विदूषक के कानों में महाराज रूप सिंह की ख्याति पड़ी तो उससे रहा नहीं गया। पक्का निश्चय कर वह चकोर नगर की ओर चल पड़ा। अब तो चकोर नगर में चोरी करने के बाद ही चैन से बैठूंगा मैं। रास्ते में विदूषक की भेंट एक व्यापारी से हुई। मित्र, तुम कौन हो और कहाँ जा रहे हो? विदूषक का परिचय जान व्यापारी भय से कांप उठा। तो तुम विदूषक चोर हो? हाँ, लेकिन तुमने मुझे मित्र कहा है, इसलिए मैं तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा। तभी एक तीतर बोल उठा, जिसका उत्तर विदूषक ने उसी की भाषा में दिया, टुई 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 टिंग टिंग। जब चकित व्यापारी ने विदूषक से तीतर की आवाज में बोलने का कारण पूछा तो वह बोला, तीतर ने मुझे बताया था कि तुमने गधे पर रखी गठरी में सौ सोने की मोहरें छिपा रखी है, मैं उन्हें निकाल लूं। लेकिन मैंने उससे कहा कि विदूषक अपने मित्रों से छल नहीं करता। विदूषक की बात सुनकर व्यापारी ने चैन की सांस ली, लेकिन मौका पाते ही उसने गठरी से मोहरें निकाल ली। चोर की जुबान का कोई भरोसा नहीं करना चाहिए, मैं इन मोहरों को अपनी कमर में बांध लेता हूँ। व्यापारी ने अभी मोहरों की थैली कमर में बांधी ही थी कि निकट झाड़ियों में छिपा एक सियार चिल्ला उठा, हुआ हुआ।
सियार की बोली का उत्तर उसी भाषा में देने के बाद विदूषक व्यापारी से बोला, गीदड़ ने मुझे बताया है कि तुम्हारा मुझ पर विश्वास नहीं है। तुमने मोहरों की थैली गठरी से निकालकर कमरबंद में छुपा ली है। उसने ये भी कहा है कि मैं तुम्हें मार डालूं और तुम्हारी मोहरें छीन लूं। लेकिन मैंने कहा कि विदूषक अपने मित्रों के धन पर बुरी नज़र नहीं डालता, चाहे उसके पास अकूत धन ही क्यों न हो। विदूषक की बात सुनकर व्यापारी बहुत लज्जित हुआ। मुझे क्षमा कर दो मित्र, मैंने तुम जैसे सच्चे मित्र पर अविश्वास किया। कोई बात नहीं मित्र। कुछ दिनों की यात्रा के पश्चात दोनों अपने गंतव्य तक जा पहुंचे। यहाँ से हम अपने अपने रास्ते पर बढ़ जाएंगे मित्र, लेकिन मुझे वचन दो कि तुम मेरे इस नगर में आने की बात किसी से नहीं कहोगे। ऐसा ही होगा मित्र। किंतु व्यापारी अपने वचन पर कायम न रह सका। वह दौड़ता हुआ राजा रूप सिंह के पास पहुंचा और विदूषक के बारे में सब कुछ बता दिया। ओह, तो विदूषक ने इस बार हमारे नगर को अपना निशाना बनाया है, लेकिन हम उसे सफल नहीं होने देंगे। उसी रात जब विदूषक चोरी करने के इरादे से नगर में घूम रहा था तो उसने एक अन्य व्यक्ति को गलियों में घूमते हुए देखा। इस नगर में तो चोर नहीं होते, तो फिर ये कौन है? विदूषक ने तुरंत ही उसे जा दबोचा। कौन हो तुम? एक साधारण चोर हूँ भाई। जब से राजा रूप सिंह सिंहासन पर बैठे हैं मैं चोरी नहीं कर सका हूँ, लेकिन आज सुना है कि चोरों का राजा विदूषक इस नगर में आया हुआ है। उसी की तलाश में निकला हूँ मैं, ताकि उसके साथ मिलकर कोई चोरी कर सकूं। जहाँ तक मेरा ख्याल है तुम ही विदूषक हो। क्यों? तुमने ठीक पहचाना मित्र, मैं ही विदूषक हूँ। कहो, कहाँ से शुरू करना है? विदूषक को लेकर वह चोर एक धनी व्यापारी के घर पहुंचा। यहाँ हमें बहुत धन मिल सकता है, लेकिन वह संतरी, उसकी चिंता मत करो, उसे मैं संभाल लूंगा। दबे पांव आगे बढ़ा विदूषक और धड़ाक, संतरी को बेहोश करने के बाद विदूषक दीवार फलांग कर अंदर पहुंच गया। अंदर, ओफो, सिर्फ एक पैसे की गड़बड़ी का हिसाब करने के लिए आपने पूरा एक पहर गुजार दिया। मैं पूछती हूँ, आखिर एक पैसा कम हो जाने से आपके खजाने में क्या असर पड़ेगा? छोड़ो इस हिसाब किताब को और उठकर खाना खा लो। नहीं भाग्यवान, जब तक एक पैसे का हिसाब पूरा नहीं हो जाता, ना तो मैं यहाँ से उठूंगा और ना कुछ खाऊंगा पीऊंगा। सेठ की कंजूसी देखकर मुस्कुराहट खेल गई विदूषक के होठों पर। जब एक पैसे का हिसाब न मिल पाने के कारण ही सेठ ने कुछ ना खाने पीने की भीष्म प्रतिज्ञा कर डाली है, तो अपना सारा धन चोरी गया देखकर तो इसके प्राण ही निकल जाएंगे। नहीं नहीं, मैं किसी की मौत का कारण नहीं बन सकता। यह सोच खाली हाथ वापस लौट पड़ा विदूषक। विदूषक ने खाली हाथ वापस लौटने का कारण जानकर दूसरा चोर बोला, ठीक है मित्र, यहाँ नहीं तो कहीं और सही, इस नगर में धनवानों की कमी नहीं है।
इस बार वह चोर विदूषक को लेकर एक जोहरी के घर पहुंचा। यहाँ मिलने वाले स्वर्ण आभूषण हमें मालामाल कर देंगे। ठीक है, तुम यहीं ठहरो, मैं अंदर जाता हूँ। अपनी कला का उपयोग कर जोहरी के घर में प्रवेश कर गया विदूषक। कुछ देर बाद जब विदूषक बाहर निकला तो उसके हाथ में अनेकों स्वर्ण आभूषण थे। इस घर में तो आभूषण का ढेर लगा है, तुम इन्हें संभालो, मैं और लेकर आता हूँ। सारे आभूषण अपने साथी को सौंपकर विदूषक ने एक बार फिर जौहरी के घर में प्रवेश किया। लेकिन इस बार जब वह वापस लौटा तो खाली हाथ था। क्या हुआ मित्र, खाली हाथ कैसे लौट आए? बाद में बताऊंगा मित्र, पहले ये आभूषण मुझे दो। हैरान खड़े अपने साथी से सारे आभूषण ले उन्हें वापस जौहरी के घर में रखकर लौट आया विदूषक। ये तुमने क्या किया? हाथ आए बहुमूल्य आभूषणों को वापस रखाए? वे आभूषण बहुमूल्य अवश्य थे मित्र, लेकिन मेरे लिए उनसे कहीं अधिक मूल्यवान इस घर का नमक है, जिसे मैं भूलवश खा बैठा। क्या मतलब? मतलब यह है कि दूसरी बार जब मैं घर में आभूषणों की खोज कर रहा था तो मेरा हाथ किसी बर्तन से छू गया और मेरे हाथ पर कोई नरम सी वस्तु लग गई। जिज्ञासावश जब मैंने उसे चखा तो मुझे पता चला कि वह नमक है और नमक खाकर नमक हरामी करना मेरे उसूलों के खिलाफ है। बड़े अजीब चोर हो तुम। खैर छोड़ो, अब इधर उधर ना भटक कर सीधा राजमहल चलेंगे। ठीक कहा, चलो। कुछ ही देर बाद दोनों सैनिकों की नज़र से बचकर राजमहल पहुंच चुके थे। राजकोष पास ही है, दबे पांव चले आओ। इसी पल न जाने कहां से दो खूंखार कुत्ते वहां आ निकले। पहले कुत्ते ने विदूषक व उसके साथी पर झपटना चाहा, लेकिन दूसरे कुत्ते ने भौंक कर उसे रोक दिया। कुत्तों की बोली समझकर आश्चर्यचकित रह गया विदूषक। ओह! अगले पल विदूषक अपने साथी की ओर मुड़ा और आदर से सिर झुका लिया। मेरे लिए यह बड़े गौरव की बात है कि महाराज रूप सिंह स्वयं मेरे साथी बने हुए हैं। अपने पहचाने जाने पर राजा रूप सिंह चकित थे। उन्होंने विदूषक से उसका भेद जानना चाहा। तुमने हमें कैसे पहचान लिया विदूषक? मैं उन कुत्तों की बोली समझता हूँ महाराज। हमें देखते ही एक कुत्ते ने भौंक कर दूसरे से कहा था, होशियार, राजकोष लूटने चोर आए हैं। इस पर दूसरे ने भौंक कर कहा, चुप हो जा मूर्ख, देखता नहीं, मालिक स्वयं उसके साथ हैं। विदूषक के गुणी व्यक्तित्व और ईमानदारी से पहले ही प्रभावित राजा रूप सिंह उसके इस गुण की भी प्रशंसा किए बिना न रह सके। विदूषक, तुम वाकई बहुत चतुर और नेक इंसान हो। यदि तुम चाहो तो चोरी जैसा निकृष्ट कार्य छोड़कर हमारे सलाहकार बन सकते हो। धन्यवाद महाराज, आपने मेरी प्रतिभा का सही मूल्यांकन किया है। मैं जीवन भर आपकी सेवा में तत्पर रहूंगा।
इस प्रकार विदूषक राजा रूप सिंह का विशेष सलाहकार बनकर वहीं रहने लगा। तो यह थी manoj comics की एक मज़ेदार कॉमिक्स। ऐसी ही मज़ेदार कॉमिक्स के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।